तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं H T M L links की। इस वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे किसी इमेज के ऊपर लिंक कैसे लगाते हैं और किसी ईमेल एड्रेस को कैसे लिंक करते हैं और बटन को कैसे लिंक की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। इन तीनों को हम लोग यहाँ देखते हैं। सबसे पहले है किसी इमेज के ऊपर कैसे लिंक लगाते हैं। तो इसके लिए हम लोग देखिए, हम लोग एंकर एलिमेंट के अंदर एक इमेज को लेकर आएंगे पहले, ठीक, जो हमारा जैसे जहाँ पर हम लोग लेते थे, जैसे ये क्या है, दोनों ओपन टैग और ओपन टैग, इधर ओपन टैग, जैसे ये मान लीजिए, ठीक, यहाँ पर ये यहाँ से यहाँ तक ये ओपन टैग है और ये क्लोज टैग है, दोनों के बीच में आपको ये कंटेंट दिख रहा है, ठीक है, यहाँ पे टेक्स्ट है, इस पर क्लिक करते थे तो हमको इस एड्रेस पर ले जाया जाता था, ठीक। तो बस यहाँ पर क्या काम किया है, इस चीज़, इस चीज़, इस जगह पर इमेज को रख दिया गया। तो इमेज को रखने के लिए जिस इमेज टैग का इस्तेमाल होता है I M G का, उसी का हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं विथ एट्रीब्यूट, ठीक है। और इसमें कुछ भी नहीं किया गया। जैसे इसको करके देखते हैं तो आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पर ये एंकर एलिमेंट है, यहाँ से शुरू हुआ, ठीक है, ये ओपन टैग एंकर का और ये क्लोज टैग, बीच में देखिए ये इमेज रखा गया यहाँ से यहाँ तक, ठीक, इमेज है। तो इमेज का जो होता है वो आपको पता होना चाहिए, इमेज का क्लोजिंग टैग नहीं होता है, ठीक, ये केवल ओपन टैग ही होता है इमेज का। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा image I M G tag, I M G, उसके बाद इसका एक एट्रीब्यूट होता है एस आर सी, जहाँ से ये इमेज को लाया गया है, ठीक है, ये इस इमेज का एड्रेस है, इमेज, ठीक है, एस आर सी में इमेज का एड्रेस या इमेज हम देते हैं, इमेज का नाम देते हैं। लोकल अगर पड़ी हुई इमेज है तो सिंपली इमेज का आप नाम देते हैं, ठीक है। मतलब ये कोड जिस वेबसाइट, जिस जगह पर मौजूद है, इस कोड की जो फाइल जहाँ मौजूद है उसी के बगल में ही मान लीजिए साथ में ही ये इमेज पड़ी हुई है, तब तो आप एस आर सी में इस इमेज का नाम ही दे दीजिए, ठीक, तो इमेज आ जाएगी, ठीक, इस इमेज के ज़रिए, इमेज टैग के ज़रिए। उसके बाद ये अल्ट एट्रीब्यूट है, ये आपको पता होगा इसका क्या काम होता है। इसका काम होता है कि जब ये इमेज मौजूद नहीं होती है उस, उस समय ये जो एट, आल्ट में जो टेक्स्ट पड़ा हुआ है ये इस इमेज की जगह पे दिखाई देता है और इसको डिस्क्राइब करता हुआ नज़र आता है, ठीक है। तो ये फ़ायदेमंद होता है तब जब मान लीजिए ये आपकी इमेज मौजूद नहीं है तो उसकी जगह पर जो यूज़र होगा उसको दिखाई देगा कि आखिर इस जगह पर क्या चीज़ हो सकती है, तो इसको डिस्क्राइब करता हुआ टेक्स्ट हमें आल्ट में देना चाहिए। और स्टाइल एट्रीब्यूट जो होता है उसके ज़रिए हम इस इमेज की जो विद है, हाइट है, इसको बताते हैं, ठीक। विद कितनी है, 42 पिक्सल है, उसके बाद हाइट कितनी है, 42 पिक्सल है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ तक ये इमेज को डिस्क्राइब कर रही हैं और आपको ये इमेज दिख रही होगी स्माइली डॉट जी I F, ठीक। और इस इमेज को ही क्या बनाया गया है, link में डाला गया, यानी कि link इसके ऊपर लगा दिया गया। जैसे ही इस इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, ये जो हाईलाइटेड है क्या दे रहा है, ये दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको इस एड्रेस पे ले जाया जाएगा, यानी कि ये वेब पेज ओपन हो जाएगा, ठीक। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए डिफ़ॉल्ट डॉट ए एस पी नाम का वेब पेज ओपन हो जाएगा ये वाला। तो इस तरीके से इमेज के ऊपर हम लोग क्लिक लगा सकते हैं, ठीक। यहाँ पर आप कैसी भी इमेज ले लीजिए, किसी भी टाइप की, ठीक है, या फिर आप एब्सोल्यूट ले लीजिए, या फिर यहाँ पर जो दिया हुआ वो तो वो कौन सा है, यहाँ पर रिलेटिव दिया हुआ, रिलेटिव एड्रेस है इमेज का। एब्सोल्यूट किसी दूसरी वेबसाइट से उठा के यहाँ पे लगा के आप ट्राई कर सकते हैं, उस पर क्लिक करेंगे तो ये वाला वेब पेज खुलेगा। इसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ पर link to email address. Email address को कैसे link करते हैं, इसके लिए हम लोग mail to mail to value का इस्तेमाल करते हैं एच रेफ एट्रीब्यूट में। हाइपर रेफरेंस जो एट्रीब्यूट होती है उसमें हम मेल टू का इस्तेमाल करते हैं, मेल टू इस टाइप में इस्तेमाल करते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपका जो मेल टू है ये सेम होना चाहिए, ठीक। और यहाँ पर ये इस पर क्लिक करेंगे तो इस तो इसका जो link, जो मेल करने वाला ईमेल जीमेल link करने वाला जो पेज होता है वो ओपन हो जाएगा, ताकि आप उससे किसी को ईमेल भेज सकें, ठीक। तो इसको भी देख लेते हैं। तो ये सेंड ईमेल लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो उसी टाइप का वेब पेज ओपन हो जाएगा। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए ये ओपन हो गया, ठीक है। यहाँ गूगल का है, सब है यहाँ पर, जहाँ से आप link ईमेल भेजना चाहते हैं तो इससे भेज सकते हैं। पहले ऐड अकाउंट अकाउंट ऐड करना पड़ेगा, ठीक। तो इस तरीके से कर सकते हैं। तो ये कैसे हुआ, जब आप एंकर जो एलिमेंट है, ठीक है, इसके ओपन टैग में आप क्या देते हैं, हाइपर रेफरेंस एट्रीब्यूट में आप देते हैं मेल टू, ठीक, मेल टू करके ये दे देते हैं, ठीक है। इसको चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक, लेकिन वो चेंज नहीं होना चाहिए ये वाला। और इसके बाद हम देखते हैं button as a link. Button के ऊपर बटन जो एलिमेंट होता है उसको भी हम clickable बना सकते हैं, link बना सकते हैं उसके ऊपर, ठीक। तो इसमें बता रहे हैं थोड़ा सा आपको इसमें जावा स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि जो हम क्लिक करते हैं वो एक इवेंट से जुड़ा हुआ है और इवेंट हैंडलिंग का काम जावा स्क्रिप्ट करता है। तो ये बोल रहा है कि आगे हम लोग उसको पढ़ेंगे, तो अभी आप थोड़ा सा इसको देख लीजिए। तो यही चीज़ है यहाँ पर। तो यहाँ पर ऑन क्लिक नाम का एट्रीब्यूट इस्तेमाल किया गया और जिसकी वैल्यू है डॉक्यूमेंट डॉट लोकेशन ठीक है। और डॉक्यूमेंट डॉट लोकेशन के ज़रिए यहाँ पर हम देते हैं उस एड्रेस को या फिर उस वेब पेज को जिसे हमें ओपन करना है, ठीक। तो जैसे हम html tutorial जो ये है इस पर हम क्लिक करते हैं इस चीज़ पर, अपने वेब पेज पर, तो ये चीज़ हमारी ओपन हो जाएगी, ठीक है। और ये चीज़ किससे जुड़ी हुई है? ये चीज़ जावास्क्रिप्ट से जुड़ी हुई है। ये क्लिक करेंगे तो वही चीज़ आपके सामने डिफ़ॉल्ट ए एस पी जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो इसकी जगह पर आप कोई भी एड्रेस दे सकते हैं। तो बाकी हम लोगों ने ट्राई नहीं किया, एक बाहरी एड्रेस भी लेके देख लेते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं लव इज़ एवरीवेयर, ठीक। तो इसको रन कराते हैं तो आपको यही चीज़ दिखाई देगी। और यहाँ पर एक बाहरी जो इमेज है दूसरे साइड पर उसको ले लेते हैं, ठीक। तो ये इमेज ले ली है, ये इमेज एड्रेस यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। और इस पर जब हम क्लिक करेंगे हम लोग तो वही आपकी जो इमेज है दिखाई देगी, ठीक है। तो बटन का नाम भी चेंज कर दिया और इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपको कुछ मिस्टेक हुई है। मिस्टेक क्या हुई, मैंने इसको रन नहीं कराया था, तो इसको पहले रन करा लेते हैं, फिर उसके बाद इसको क्लिक करते हैं, ठीक। अब देखिए जैसे इस पर क्लिक किया तो ये इमेज आपके सामने आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हैं। तो एड्रेस दे सकते हैं, बाकी पे भी आप ट्राई कर सकते हैं। ये जो पहले लिया था, आ, ये इमेज लिया था, यहाँ पर भी आप लगा सकते हैं। ये जो एस आर सी था ना, यहाँ पर आप लगा दीजिए। तो इमोजी की जगह हम उस इमेज को ले लेते हैं यहाँ पर, ठीक। तो इमेज को ले लेते हैं तो आपको दिखाई देगा। ये इमेज आपकी छोटी सी दिखाई दी, आ गई इमेज। और ये clickable है, जैसे इसको क्लिक करेंगे तो आपको इस आ, ये जो एड्रेस है इस जगह पे पहुंचाया जाएगा। ये Google com, Google dot com लिखा है इस पर, तो ये पैसे भी नहीं जाएगा। तो क्या काम करते हैं, इसकी जगह पर इस इमेज का ही एड्रेस डाल देते हैं। अब रन कराते हैं, आप देखेंगे जब इस इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस इमेज की जो एड्रेस है उसी जगह पर आ जाएगा ये, और पूरा फुल इमेज आपको दिखाई देगा, ठीक। ये देखिए पूरी फुल इमेज आपको दिख रही है। तो ऐसे करके आप ट्राई कर सकते हैं। और इसके बाद है लिंक टाइटल्स। अब ये लिंक टाइटल क्या है, इसका मतलब है कि ये ये बताने की कोशिश करता है कि कभी-कभी होता है कि आप इस जो टाइट ये जो लिंक होता है इस पर क्लिक नहीं करना चाहते हैं, लेकिन आप जानना चाहते हैं कि आखिर इस लिंक पे है क्या, ठीक है, उसके बारे में बिना क्लिक किए ही। तो उस केस में आप टाइटल एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करते हैं और उसमें उस डिटेल को डाल देते हैं जो कि बताता है कि आखिर इस ये जो लिंक है, इस पर जो लिंक है उस लिंक के बारे में वो डिटेल बता देता है कि आखिर इसमें है क्या। जैसे इसके ऊपर माउस ले जाएंगे तो देखिए आपको ये चीज़ दिखाई दे रही है, go to W three schools H T M L section, तो ये बता रहा है।
तो इससे आपको पता चल जाता है, जैसे इसके ऊपर माउस पॉइंटर ले जाते हैं, ठीक। तो यही जो आपको टिप दिख रही है, टूल टिप, तो ये टाइटल से दिखती है, ठीक। तो टाइटल में ये चीज़ दे सकते हैं। इसके बाद और कुछ नहीं है, एक्स्ट्रा एग्जाम्पल है इसमें, तो आप ट्राई कर सकते हैं। हाइपर रेफरेंस एट्रीब्यूट का इस्तेमाल किया गया है और ओपन टैग में किया जाता है, वैल्यूज़ के रूप में आप देते हैं, ये ओपन टैग में ही सब कुछ है और इतना है बस, और कुछ नहीं है। हाइपर रेफरेंस में जो वैल्यू देते हैं ये आपको नहीं दिखता है, ठीक है, ये बैकडोर में काम चलता है इसका। आपको जो दिखने वाली चीज़ होती है ना वो इनर HTML यानी कंटेंट वाली होती है। यहाँ पर आप इमेज लगा दीजिए, बटन लगा दीजिए, कोई भी चीज़ लगा दीजिए, ठीक। और, और कुछ नहीं इसमें। इसके बाद अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर समरी दी हुई, इसको देख लीजिएगा।